नमस्कार दोस्तों, मैं अभिषेक आपका ABHISHEK Tutorial पे स्वागत करता हूं। आज हम लोग देखेंगे बिहार बोर्ड इंटर का जो एग्ज़ाम होने वाला है English का, उसका हम लोग देखेंगे टोटल समरी, कौन-कौन समरी आपका पूछा जाएगा। तो 04 फरवरी के ये पेपर है, तो आप लोग एग्जाम से पहले बिल्कुल याद कर लीजिएगा ये भी क्वेश्चन, और यही क्वेश्चन आपको एग्जाम में देखने को मिलेंगे। अगर आप फिजिक्स का नहीं देखें तो फिजिक्स का भी दे दिया गया है, 1 फरवरी का जो पेपर होने वाला है फिजिक्स का वो भी दे दिया गया है। ये आपको कहाँ मिलेगा, तो मेरे चैनल के जो आप वीडियो देख रहे हैं उस चैनल के आप प्लेलिस्ट में जाएंगे, वहाँ आपको क्वेश्चन आउट सीरीज की बहुत सारी प्लेलिस्ट है, उसमें आपका एक फिजिक्स का प्लेलिस्ट है, ठीक है। तो उसमें क्वेश्चन आउट सीरीज की प्लेलिस्ट है फिजिक्स वाली, उसमें आपको 4 वीडियो जो है मिल जाएगा 1 फरवरी वाला, ठीक है। तो वहाँ से आप लोग देख लीजिएगा, वही आपके एग्जाम में आएगा। 4 पार्ट में दिया गया है 1 फरवरी का वीडियो, ठीक है। तो आइए आज की क्लास शुरू करते हैं। ये आपका 4 फरवरी को एग्ज़ाम होने वाला है। ध्यान देंगे अगर एग्ज़ाम की तारीख बढ़ती है फिर भी उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, ठीक है। क्वेश्चन आपके वही रहेंगे, एग्ज़ाम की तारीख बढ़ने वाली है तो वो बात अलग है, ठीक है। अगर नहीं बढ़ती है तो फिर एक तो और दिक-, कोई दिक्कत नहीं है। तो आइए आज की क्लास हम लोग शुरू कर लेते हैं। सभी दोस्तों को शेयर कर दीजिए ताकि सभी लोग यहाँ पे याद कर सकें, क्योंकि एग्जाम से पहले ये वीडियो डिलीट हो जानी है। तो आइए आज की क्लास शुरू करते हैं। एग्जाम में आपको 8 समरी देखने को मिलेंगे, ठीक है। आप सोच रहे होंगे 8 समरी कैसे, तो पहला समरी जो होगा वो आपका स्टोरी का होगा जो आपके बुक में है, जिसमें 4 ऑप्शन होंगे और एक लिखना होगा। दूसरा होगा 4 ऑप्शन होगा, वो पोएम लिखना होगा, पोएम का समरी, ठीक है। तो यानी कि 2 समरी लिखने होंगे, एक स्टोरी का और एक पोएम का, जिसमें 4-4 ऑप्शन होंगे, ठीक है। टोटल मिलाकर 8 समरी होंगे। तो आज मैं टोटल इस वीडियो में देने जा रहा हूं, तो बिल्कुल ध्यान से देखिएगा और फास्ट वे में थोड़ा हिंदी भी बताता चलूँगा जिससे आपको कोई परेशानी ना हो। तो आइए द आर्टिस्ट देख लेते हैं। The artist is a short story composed by the Japanese writer Shiga Naoya. आप लोग स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, ठीक है। ये आर्टिस्ट जो है वो आपका एक छोटी कहानी है जो कि जापानी राइटर शिगा नोया के द्वारा लिखी गई है। This story expresses the traditional look of teachers and guardians toward the students. यह स्टोरी जो है वो पुरानी रीति को दिखाता है कि कैसे स्टूडेंट के प्रति टीचर और गार्जियन की सोच होती है, ठीक है। आगे लिखा गया है the teacher and the guardian think that spending time on things other than studies is only the wastage of time. आगे बोला गया है कि जो टीचर होते हैं और गार्जियन जो होते हैं वो सोचते हैं कि पढ़ाई के अलावा किसी और चीज़ पे टाइम वेस्ट करना, ठीक है, किसी और चीज़ पे काम करना वो टाइम का वेस्टेज है, समय की बर्बादी है। In this story Sebi is a 12 years old school going boy. इस स्टोरी में सेबी जो है 12 साल का स्कूल जाने वाला लड़का है। He is keenly interested in polishing guard. वो बिल्कुल गार्ड को पॉलिश करने में इंटरेस्टेड हो जाता है। He try to involve him in polishing Gourds whenever he got time. उसे जब भी टाइम मिलता है वो गार्ड को पॉलिश करने में बिजी रहता है। His father didn't like it. उसके पिताजी इसे पसंद नहीं करते थे। He told Sebi to sing Nami Baboshi ballad. वो सेबी को बोलते थे कि क्या गाने के लिए, तो नामी बाबोसी बल्लाड गाने के लिए। But Sebi try to continue his hobby in spite of his father open dislike. यानी उनके पिताजी की खुली नाराजगी के बावजूद भी सेबी जो है अपनी आदत को वो छोड़ नहीं रहा था, गार्ड को वो कलर करता रहता था। When he got time he went to market and collected gourd. जब भी उसे समय मिलता था वह मार्केट जाता था और गार्ड कलेक्ट करता था, ठीक है, डिफरेंट डिफरेंट साइजेज के। One day he bought a 5 inch gourd from an old woman. एक दिन वह एक बूढ़ी औरत से 5 इंच गार्ड खरीद लेता है। This particular gourd appealed him very much. और ये गार्ड उसे बहुत ज़्यादा प्रसन्नता, बहुत ज़्यादा खुशी कर देता है, जिससे उसे बहुत लगाव हो जाता है। He took it to school and began to polishing it under his desk. वह इसे स्कूल में ले गया और डेस्क के नीचे पॉलिश करने लगा। One day he was caught red handed by ethic teacher. एक दिन एथिक क्लास में उसे, अ, गार्ड को कलर करते हुए रंगे हाथ पकड़ा गया। The teacher became very angry. Teacher बहुत गुस्सा हुए। With Sebi for neglecting his studies and playing with gourds. और किस लिए गुस्सा हुए कि स्टडी को नेग्लेक्ट कर गार्ड को, गार्ड के साथ खेलने के लिए। द टीचर यानी वो कलर कर रहा था, है ना। हिंदी थोड़ा फास्ट कर रहा हूँ क्योंकि आप लोग का स्क्रीनशॉट लेना है और समझते जाना है और बहुत सारा समरी करना है इसमें। The teacher took the gourd with him and following Sebi to his home. Teacher क्या किए, गार्ड को उसके साथ लिए और सेबी के घर उसके साथ गए। The father and mother, the father and mother Sebi scolded him and broke all the gourd. उसके माता और पिता सेबी को काफ़ी डांटे फटकारे और सारे गार्ड जो है उसके पिताजी तोड़ दिए थे। आप स्टोरी में पढ़े होंगे, ठीक है, उतना टाइम है नहीं यहाँ पे। They told Sebi not to do again. उनके पिताजी ने बोला कि ये काम फिर से नहीं करना है। Thus we see that the teacher and the parents didn't care for the interest of the child. इस तरह से हम देखते हैं कि चाहे वो शिक्षक हो या पेरेंट्स हो, वो चाइल्ड के इंटरेस्ट का ख्याल नहीं करते। This is an injustice to children. ये बच्चों के प्रति अन्याय है, ठीक है। तो ये क्वेश्चन आपका, अ, आर्टिस्ट हो गया, ये आपको ऑप्शन में मिलेगा। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर जल्दी से। नेक्स्ट समरी है आपका भारत इज माई होम। तो आप लोग स्क्रीनशॉट लेंगे भारत इज माई होम का, ठीक है। अच्छे से स्क्रीन पर आपका आ रहा है, जल्दी से स्क्रीनशॉट लीजिए, ठीक है। थोड़ा और इसमें है, नीचे कर लेता हूँ तो थोड़ा और ले लीजिए। अ चाइल्ड इज बॉर्न, ठीक है, अ चाइल्ड इज बॉर्न जो कि आपको पूछा जाएगा समरी में। तो चाइल्ड इज बॉर्न जो है वो नेबरहुड सेलिब्रेशन तक लास्ट हो रहा है। उसके नीचे इंडियन सिविलाइजेशन एंड कल्चर है, वो भी आप लोग स्क्रीनशॉट ले लीजिए। इंडियन सिविलाइजेशन एंड कल्चर का, इंडियन सिविलाइजेशन एंड कल्चर का पूरा फुल स्क्रीनशॉट ले लीजिए, ठीक है। हिंदी यहाँ पे करूँगा तो लंबा हो जाएगा, ठीक है, एक ही वीडियो में करना है, आप समझ सकते हो, ठीक है। आप लोग स्क्रीनशॉट ले लीजिए, याद करना है आपको, वहाँ पे लिखना है, हिंदी नहीं लिखना है, ठीक है। इस बार रट्टा मारकर वहाँ पे लिखना है। नेक्स्ट है आपका भारत इज माई होम, आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, हिंदी करने के टाइम में लंबा हो जाते हैं, ठीक है। तो ये भारत इज माई होम का आप पूरा स्क्रीनशॉट ले लीजिए, ठीक है। उसके बाद एक और दे देता हूँ, तो प्रेसिडेंसी तक आपका लास्ट हो जाएगा। और मैरिज प्रपोजल क्या है, मैरिज प्रपोजल हालांकि बहुत कम चांस है, लेकिन दे देता हूँ, ले लीजिए मैरिज प्रपोजल का भी। उसके बाद फिर नेक्स्ट पे जाता हूँ, अ पिंच ऑफ स्नफ, ठीक है। तो ये हो गया पिंच ऑफ स्नफ, जिसमें आपका नानू काका के बारे में पढ़ना है, ठीक है। बहुत अच्छी स्टोरी है, इस ये आपको समरी में देखने को मिलेगा, बस आप लोग पढ़कर याद कर लीजिएगा। तो ये हो गया आपका समरी सेक्शन का कौन सा पार्ट कंप्लीट हो गया, तो यहाँ पे मैं कंप्लीट कर लिया हूँ। जो आपका स्टोरी से पूछा जाता है समरी वो कंप्लीट हो गया, इससे बाहर समरी नहीं आएगा। अब मैं आपको पोयम पे लेके चलता हूँ कि पोयम में क्या-क्या आपका पूछा जा सकता है, कौन-कौन सा समरी वहाँ पे 4 फरवरी वाले पेपर में आपको मिलेगा, एग्जैक्ट जो बता रहा हूँ वही मिलेगा, ठीक है। आप ये मत सोचना कि ये कोई गेसिंग करके बता रहे हैं कि ये होगा ये वो होगा, ऐसा कुछ नहीं है। जो मैं वीडियो में बता रहा हूँ वही वहाँ देखने को मिलेगा, ठीक है। आप लोग बिल्कुल याद करके जाना, ठीक है। ऐसा मत सोचना कि सर ऐसे ही व्यूज के लिए, बहुत लोग सोचते हैं कि व्यूज के लिए दे रहे हैं, व्यूज के लिए दे रहे हैं, तो ऐसा कुछ नहीं है, व्यूज के लिए नहीं दे रहा हूँ। एग्जाम में जाकर देखना, क्वेश्चन आपको वही के सेम टू सेम मिलेंगे, ठीक है ना। तो चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर।
डाउटनट बच्चों, आप किसी भी सवाल में अटक गए हो या आपसे सॉल्व नहीं हो पा रहा है, बस आपको इस क्वेश्चन का फोटो लेना है, क्वेश्चन को क्रॉप करना है और पाँच सेकंड के अंदर अंदर उस क्वेश्चन का वीडियो सॉल्यूशन मिल जाएगा। फिर चाहे आपका क्वेश्चन होमवर्क का हो, CBSE, Bihar, UP, Maharashtra, Rajasthan, MP किसी अन्य बोर्ड का हो, चाहे IIT-JEE NEET या क्लास सिक्स से बारहवीं का सवाल हो, इन सब का जवाब डाउटनट ऐप पर या फिर कोई भी सब्जेक्ट हो, physics, chemistry, biology, math, science, आपके सभी सवालों के जवाब मिलेंगे आपको डाउटनट पर। साथ ही डाउटनट पर क्लास नौवीं से बारहवीं के बच्चों के लिए चल रही है English और हिंदी मीडियम में Live Classes, यानी आप पूरी पढ़ाई होगी डाउटनट ऐप पर। तीन करोड़ से ज्यादा बच्चे डाउटनट ऐप पर पढ़ाई कर रहे हैं, तो आप भी जाइए और डाउटनट ऐप को इंस्टॉल कीजिए।
तो पहला समरी है आपका now the leaves are falling fast. The poem now the leaves are falling fast has been composed by W H Auden. ये डब्ल्यू एच ऑडेन के द्वारा रचित है। It is a simple poem about nature. ये प्रकृति के बारे में एक, एक कविता है, बिल्कुल साधारण सी। The poet says about the speedy arrival of old age and death of human beings. यानी ये जो मानव की जो अवस्था है कि धीरे धीरे वो क्या है, बुढ़ापा की ओर बढ़ता है और एक दिन क्या होता है, मर जाता है। तो उसी तरीके से the now the leaves are falling fast के बारे में यहाँ पे वर्णन किया गया है। He is delineating the frustration inherent in human life. The poet says that human being are like travelers who are growing old, moving towards graveyard. The poet says that when the leaves fall from the trees, they become lifeless, the nightingale become dumb. In the same way, human beings become physically weak and inactive and get separated from the crowd of the people at the time of the end of the last journey. But the poet shows an optimistic approach that when we come to an end of our life, we hear the melodious sound of waterfalls. Thus we see this poem is a blending of pessimism and optimism. देखिए इस पोएम में कहा क्या गया है, जैसे कि हम लोग का जीवन है कि शुरुआत में कोई भी बच्चा जो होता है बिल्कुल नाजुक होता है, फिर उसके अंग आते हैं, फिर वो क्या होता है बड़ा होता है, फिर वो बुढ़ापा की ओर बढ़ता है और फिर धीरे धीरे वो मृत्यु की ओर अग्रसर होते हैं। उसी तरीके से सीजन यहाँ पे बोला जा रहा है कि एक पेड़ जो होता है वो छोटा सा पौधा होता है, फिर वो एक पेड़ बनता है, ठीक है, और फिर भी उससे क्या होते हैं पत्ते लगते हैं और पत्ते क्या है गिरते भी हैं, ठीक है। और इस तरीके से जीवन का सत्य जो है वो इसी तरीके से चलता रहता है, उन्होंने यही बताया है। तो यहाँ पे लाइन बाय लाइन यहाँ पे हिंदी नहीं किया हूँ क्योंकि बहुत सारा यहाँ पे आपको देना है मुझे। अगर आप लाइन बाय लाइन का हिंदी देखना चाहते हैं तो क्वेश्चन आउट सीरीज की जो प्लेलिस्ट है English वाली, वहाँ जाके देखिएगा, लाइन बाय लाइन मैंने हिंदी करवा कर रखा है, ठीक है, तो वो भी आप देख सकते हैं। The poem मैकेविटी, ठीक है, the poem मैकेविटी ये भी आपको पूछा जाएगा, ये भी आप लोग देख लो। फिर है आपका the soldier, the soldier is a patriotic sonnet, ठीक है, यहाँ पे आप लोग अच्छे से स्क्रीनशॉट लेता। तो now the leaves are falling fast हो गया, ठीक है। उसके बाद the poem मैकेविटी है, तो मैकेविटी भी ले लीजिए, ठीक है, स्क्रीनशॉट। उसके बाद सोल्जर है, ठीक है, ये सब आपको मिलेंगे। The soldier आप लोग स्क्रीनशॉट ले रहे होंगे। आप लोग जो है जितने भी राइटर है ना, सबका नाम जो है बिल्कुल याद रखना, क्योंकि ये सारे राइटर के नाम जो हैं वो आपके एमसीक्यू ऑब्जेक्टिव जो होगा आपका उसमें पूछा जाएगा, क्योंकि ऑब्जेक्टिव का पैटर्न चेंज हो गया। आपको पता है कि आपका 50 ऑब्जेक्टिव की जगह 100 ऑब्जेक्टिव रहेगा और आपको आंसर देना है सिर्फ 50 का। उस तरीके से लॉन्ग आंसर क्वेश्चन में भी होंगे। यहाँ पे समरी में ऑप्शन भी आपको बढ़ाया जाएगा, तो समरी छूटने का कोई चांस ही नहीं है। जो बता रहा हूँ उससे बाहर होगा तो वीडियो बनाना मैं छोड़ दूंगा, आप कमेंट में कितनी गाली दे देना आकर, ठीक है, अगर ये क्वेश्चन नहीं मिला वहाँ तो, ठीक है। उसके बाद एपिटैफ, एपिटैफ का ले लो, एपिटैफ, ठीक है, तो ये हो गया एपिटैफ।
पोएम में, ठीक है। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट है आपका sweetest love I don't go, तो ये भी आपका पूछा जाएगा। आपको बता दूं कि मैं अपने वीडियोज में, ठीक है, ये तो आपका पार्ट वन है 4 फरवरी का, तो इसे मैं ऐसे हो, लेटर हो, ट्रांसलेशन हो, सब कुछ मैं दे दूंगा, ठीक है, और उससे बाहर आपका देखने को नहीं मिलेगा। ट्रांसलेशन तक मैं दे दूंगा, फिलर्स तक दे दूंगा, ऑब्जेक्टिव तक दे दूंगा, सब कुछ दे दूंगा। चैनल पर पहली बार हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर से जरूर कर लेना और घंटी बजा लेना, क्योंकि जब तक घंटी नहीं बजाओगे कोई भी वीडियो मैं दूंगा तो आपका नोटिफिकेशन नहीं मिलेगा, ठीक है। बहुत लोग बोल रहे थे कि सर आप लोग व्यूज के लिए सिर्फ ऐसा करते हैं, तो व्यूज के लिए नहीं है। जिन्हें विश्वास होता है वो देखो, जिन्हें विश्वास नहीं होता है उनके लिए कुछ कहना बेकार है, ठीक है ना। तो मैकेविटी तो बता ही दिया, तो मैके मैकेविटी भी ले लो यहाँ पे, एपी टैप तो मैं पहले ही करवा दिया अभी, तो मैकेविटी ले लो। How free is the press, ठीक है। उसके बाद है India through a traveller's eyes, India through a traveller's eyes, ठीक है। बस इतना काफ़ी है, इतना आप लोग याद कर लीजिए, इससे बाहर आपका क्वेश्चन नहीं रहेगा एग्जाम में। तो मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में। वीडियो को जल्दी से सबको शेयर कर दीजिए। Thanks for watching this video.